ओम गण गणपत ये नमाहा स्री गुरुदे वदत नमस्कार मित्रो प्रॉफिट 666 चानल में आपका स्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे मित्रो आज इस वीडियो में मैं आपको भगवान शिव या भगवान हनुमान जी की रक्षा पाने के एक शक्तिशाली तीन शब्दों के दिव्य मंत्र के बारे में बताने चाह रही हूँ यह एक छोटा सा मंत्र है जिसे कोई भी आम, स्त्री या पुरुष बिना परेशाने से बूल सकता है और इस मंत्र की खास बात यह है कि साधक इस मंत्र को शिव जी या हनुमान जी को समर्पित कर सकता है याने कि अगर साधक के इष्ट देव भगवान शिव है तो वह इस मंत्र को भगवान शिव को समर्पित कर सकता है या अगर हनुमान जी उसके इष्ट देव है तो मंत्र को हनुमान जी को समर्पित कर सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत भुलिए और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करेए यह मंत्र श्री हनुमान अश्टोतर शतनाम नामावली याने की हनुमान जी के एकसो आठ नामों में बर्नित नाम क्रमांक पचासी और श्री शिव अश्टोतर शतनाम नामावली याने की भगवान शिवजी के एकसो आठ नामों में बर्नित नाम क्रमांक सत्रह भक्त वच्छल इस नाम पर आधारित है याने कि दोनों भगवान, शिव और भगवान हनुमान को इस नाम से संबोधित किया जाता है भक्त वच्छल का अर्थ इस प्रकार से है भक्तों की रक्षा करने वाला या भक्तों का खयाल रखने वाला या भक्तों की देखपाल करने वाला याने कि अगर साधक पूरी भक्ती और श्रथा से इस मंत्र को बोलेगा तो उसके इश्टदेव निश्चित रूप से उसकी हर प्रकार से मदद करेंगे और उसका खयाल रखेंगे अब मैं आपको इस मंत्र जाप की विधी के बारे में बताने जा रही हूँ गुरुप या ध्यान से सुनिए इस मंत्र के संबंधित विशिष्ट पूजाविधी दिशा आसन माला इत्यादी का बंधन नहीं है और साधक इस मंत्र को हरोज सवेरे या रात को सोने के पहले अपने इश्टदेव का समरन करके बोल सकता है याने कि अगर वह भगवान शिव को मंत्र समर्पित कर रहा है तो मंत्र चाप शुरू करने के पहले भगवान शिव जी का समरन करके फिर मंत्र चाप शुरू करना है और अगर हनुमान जी को मंत्र समर्पित करना है तो हनुमान जी का स्मरण करके मंत्र चाप शुरू करना है लेकिन याद रहे कि मंत्र के दोनों में से किसी भी एक को ही आपको मंत्र समर्पित करना है अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रहे हूँ कुरुपई अध्यान से सुनिए मंत्र इस प्रकार से है ओम भक्तवचलाय नमहा मंत्र फिर से सुनिए ओम भक्तवचलाय नमहा अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कुरुपई या सस्क्राइब करना मत बुलिए प्रभु सबका कल्यान करेंगे